अचानक पौधों का सूखना अशुप संकेत है देवी देट पाउं की तस्वीर खराब होना ये भी अशुप संकेत है बार बार चाबी खो जाना भी एक अशुप संकेत ही माना जाता है ये तो हमने पंडिजी से जान लिया लेकिन आज जिन 15 अशुप संकेतों के बारे में प उनके बारे में भी पंडेजी से चानाथ है, पंडे जी, तीन आपने अश्ब संकेत बताए, अब बाक्यों की बारे में वी जानकारीचा थे दोखो पूजा ऐसा है, हमारे हैं सकुन सास्त्र में बहुत ब्रिहत चर्चा है, हर चीज पे चर्चा है, आप कोई बात कर रहे हैं, उसमें गाय की आवाज आ जाए, तो ये सुप संकेत है, उसमें संख की धोनी हो जाए, सुप संकेत है, उसमें कुट्टे के रोने की आवाज जा जाए यह असुब संकेत है तो इस तरह से बहुत से असुब और सुब दोनों संकेत है जो हमारे शास्त्रों में भरे पड़े हुए है बस जरुवत इस बात की है हम उसको कितना अध्यन करते हैं और फिर कितना उसे जीवन में देखते हैं कि यह सही है या गलत है अनुभव और अनुभव के बाद तब किसी बात पर आप विश्वास करिए कि हाँ ये सही है या घलत है तो मैं बताना ये चाहूँगा कि अगर आपके घर में आने वाले लोग हमेशा नाराज या नाखुस होकर जाते हैं तो ये बुरा संकेत है और इसका आपके परिवार पर बुरा प्रभाव पड़ता है ऐसे में एक दिन आपकी इस्थिती ये होगी कि आप समाज में अकेले हो जाएंगे इससे बचने के लिए जैसे ही लोग जाएं उसके ठीक पंदर मिनट बाद आप अपने ड्राइंग रूम की सफाई जरूर करें गवन्दे बरतन साफ करें और उनके बारे में कोई बात करें आपको पहले की तूलना में अचानक अगर कम भूख लगने लगी है या ज़्यादा एसीडिटी होने लगी है पेट में जलन महसूस होने लगी है ये भी सुप संकेत नहीं है अगर बहुत तेजी से भूख लगती है, बहुत ज़्यादा बार आपको बात्रूम जाना पड़ रहा है, इसके लिए एक तो आपको अपने सुगर का भी जांच कराना चाहिए, और दूसरी बात अपने खान पान पर भी ध्यान देना चाहिए. इससे आपके परिवार में जगड़े लडाई होंगे, कारोबार की गती धीमी हो जाएगी, जीवन में ऐसे बदलाओं आएंगे, तो आपको तनाव देंगे, ऐसे में आपको गो सेवा करनी चाहिए. गाय में 33 कोट देवी देवताओं का वास होता है, जो लोग गाय की सेवा करते हैं, जो लोग ब्रिहस्पतिवार को चने की भीगी हुई डाल और गुड गाय को खिलाते हैं, उनके घर का पितर दोस, प्रेत दोस, वास्तु दोस सब ठीक हो जाता है. कहते हैं, गोधन, गजधन, बाजधन और रतन धन खान, जवयावे संतोस धन, सबधन धूर समान, सनातन धर्म में गाय को सबसे बड़ा धन माना गया है, उसके बाद में हाथी को धन माना गया है, तीसरे नमबर पर घोडे को धन माना गया है, और चौथे नमबर पर रतन ध वैसे मानिक, मोती, मूंगा, पन्ना, पुखराज, हीरा, नीलम, ये रत्न चोथे नंबर पर आते हैं, उसके बाद पांच में छठ्वे नंबर पर सोना चांदी और रुपए पैसे का नंबर आता है, अगर आपके घर में ऐसा है, तो आपको कम हल्दी डाल कर खाना खाना चाह और अपने पूजा स्थान में खड़े होकर, पूरब की दिशा में मुह करके, जोर-जोर से बोल करके, 24 बार गायत्री मंत्र का उच्चारण करना चाहिए, ओम भूर्भुवा स्वाहतातसावितुर्वरेणयं भरगो देवस्च धीमई धियोयोनाः प्रचोदयाद। ऐसा आप बोलें, कि आपकी आवाज सारे कमरों में चली जाए, इससे आपके संपूर्ण घर की निगेटिविटी दूर हो जाएगी, इस गायत्री चंदसाम मात गायत्री बेडु की माता है, और गायत्री के ये चोविस अक्षर अपने आप में बहुत ही सिद्धमंत्र है, इन चोविस अक्षरों को जहां भी बोला जाता है, वहां से अधृष्च ऐ आत्माओं का भः समाप्त हो जाता है, अभिझार, तंत्र, मंत्र, काले जादू का सनातन धर्म में सिर्फ और सिर्फ गायत्री की साधला करने का बिधान बताया गया है और सनातन धर्म में जो प्राता सायंग संध्या की याती है उसमें सूरे को अर्ख देने के बाद प्रानायाम करके सिर्फ गायत्री मंत्र के जब का ही बिधान है पांच बार प्राणायाम करके गायत्त्री मंत्र का यथा संभव जब करना चाहिए और अपने दर्सकों को बताना चाहता हूँ गायत्त्री का या तो चोबीस बार उचारण करिये या तीन माला करिये या फिर बारा माला करिये या फिर चोबीस माला करिये अपने मन से संख्या मत दिर्धारित करिए कोई कहता है मैं यारा माला करता हूँ कोई कहता है मैं साथ माला करता हूँ यह सब गलत है संख्या बनी हुई है 24 अक्षर की गायत्री है इसलिए 24 बार भी आप करेंगे तो पूने के भागीदार होंगे तीन माला करेंगे अठवा हिस्सा तब भी आप पूर्ण के संपूर्ण भागीदार होंगे बारा माला करेंगे आधा तो भी आप पूर्ण के भागीदार होंगे 24 माला करेंगे तो गायत्री मा की साक्षात क्रिपा आपके उपर बरसेगी जो लोग 24 माला गायत्तिरी मंत्र का रोज जब करते हैं और सात्तिक भोजन करते हैं और सदाचार पुरुवक जीवन जीते हैं उनसे प्रडाम कर लेने मात्र से सामने वाले ब्यक्ति का पाप ताप नश्ट हो जाता है इससे बड़ी क्या बात होगी जो व्यक्ति 24 बार गायत्तिरी मंत्र का जब करता है अगर उसे आप एक गिलास पानी पिला दीजिए तो आपके दुर्भाग्य नश्ट हो जाएगे आपके उपर जो काली छाया है वो सबाप्त हो जाएगे ऐसे लोग इस कलिकाल में मिलने बड़े मुश्किल है और जो लोग साधना रत हैं इस तरह की साधना कर रहे हैं उनके तो दर्षन मात्र से जन्म जन्मांतर के पाप नश्ट हो जाते हैं ब्रहस्पतिवार को केले का सेवन न करके गुरुवार को केले का दान करना चाहिए जो लोग ब्रहस्पतिवार को एक दर्जन केला ले जा करके किसी धर्मस्थान में दान करते हैं उनके घर में कभी भी पितर दोस का कुपित प्रभाव नहीं पढ़ता है और पितर संतुष रहते हैं जै माविन दिवासनी